आज की इस महफिल की सदारत कर रहे प्रोफेसर मौम्मद मिया साहब, प्रोफेसर मुच्टुबा हुसेन साहब, उस्ताद मौतरम प्रोफेसर मुजाविर हुसेन साहब, डाक्टर निखत जहां साहबा और इस अदवी जलसे में शिर्कत करने माले तमाम हाजरीन, असलाँ आलेकुम, मजाज, इनकिलाब, और रुमान, और मजाज के सेसले में जो एक तारुफ अभी रक्ट साहबा ने पेश किया, जाहिर है कि इतने जी इल्म लोगों के सामने और कुछ अपने ख्यालाद का इजहार करना, उस तादे में हुतरम मेरे सामने बैठे हैं, लेकिन मैं फिर भी, जिस तरह से मैंने उनको समझा है, या जिस धंग से उनके बारे में सोचा है, मैं पेश करने की जाज़त चाहती उन्वान है, मजाज इनकलाब का रूमानी मुसाफिर मजाज की शेरी शख्सियत की तफ्हीम के लिए ये जरूरी है कि उस मनजरनामे पर भी एक नजर डाल ली जाए, जो 1930 से 1955 तक मुहीत है पचीस साल के इस अरसे में हिंदोस्तान की सियासी फिजा में इनकलाब रूस की सदाए बाजगिश्ट और अगर अगर इकबाल की शायरी में खुबसूरत इस्तियारों और बली, गरम्जियत और इशारियत के साथ जल्वागर हो चुकी थी तो मौला ना हसरत महानी जैसा बांका घजल गो भी ये कैँ उठा था कि लेनिन की तरह देंगे दुनिया को हिला हम मेरट साज़िश केस, साइमन कमिशन, डांडी मार्च और कॉंग्रेस के अंदर सोशलिस्ट ग्रूप का क्याम और उन सब के साथ हुकमत बरतानिया, तिजारिदी मंडी पर कबज़ा करने के लिए अमरीका का दबाओ, खुद हिंदोस्तान में तकदीर परस्ती की जगह, एसास कमतरी की जगह, अब एसास महकूमी का रद्यामल तेजी से उभरने लगा था समाजी हालात ये थे, कि एक तरफ हिंदोस्तानी अंग्रेज से नफरत करता था, दूसरी तरफ उसकी लाई हुई जर्क बर्क तहजी इस हद तक मतासिर कर रही थी, कि खातून महतरम मादाम और लेडी हो गई थी और जागिदारी अश्राफिया उसे बरदाश भी नहीं कर पा रहा था, मगर कस्बे छोड़कर शेहर की तरफ भाग रहा था जहां यही मगर्बी तहजीब थी, तहजीबी कर्व का दौर था, जिसमें पढ़ा लिखा नौजवान फैसला नहीं कर पा रहा था, कि कि धर जाएं शेरी फिज़ा भी एक तरफ सियासी हालास से मतासिर थी, वो जुनारे गुंज रहे थे, और फिज़ा में जन्जीर की जहनकार, तौक उसलासिल, गैद खानों में कोडों की आवाज, और चारो तरफ इनकिलाब जिन्दावाद की गुंज, वो अगर इकबाल के यहां गर्कार में बदल गई थी, मैं सिर्फ एक लफ सर्फ करने के जाज़त चाहती हूँ, कि जोश की शायरी तिल्मिलाहट के साथ किल्किलाहट में बदली, हुई थी, कुछ करना चाहिए, कुछ होना चाहिए, यह सब अपनी जगा था, लेकिन गजल अपनी गनायत के साथ, अपने आहंग और अपने तरन्म अपनी दिलकुशा सदा को के आहंग को लिये हुए सफी साकिव अजीज और जिकर मुरादाबादी और फिराग गुरकपूरी की रिंदी और सरमस्ती के साथ जूमती हुई अपनी जगा उसी अदाय महबूबियत के साथ जल्वागर थी मजाज ने इस पूरे मनजर नामे को अपनी शख्सियत के आईने में देखने की कोशिश की है उर्दुशाइरी में इनकी शख्सियत निजी जिन्दगी और जाती हालात तलाश करने की कोशिश की जाती है ये नजरियाती बहस की शख्सियत और जाती जिन्दगी किन हद तक कलाम पर असर अंदाज होती है शायरी शख्सियत से गुरेज का नाम है या शख्सियत का इजहार इन मबाहिस को छोड़ने की छेड़ने का यहां मौका नहीं है सिर्फ इतना अर्ज करना है कि मजास के शेरी रवएए में उनके माहाल और मनजरनामे को बहराल दाखल था और वो मनजरनामा किसी मौझे तहन शी इश को भी अपनी लहरों में समझ सकता था इससे कता नजर उनकी शायरी में एक बगावत का हंसुर अपने माहाल को बदल देने की खोहिश तमना और तड़प और फिर कुछ नाक कर सकने की कसक मिलती उन्होंने अपनी शायरी का आगाज गजल से किया फानी से इसलाह ली जजबी का साथ रहा सुरूर सहाब उनके हमासर थे और अबुल्लै सिद्दी की जन्होंने लखनू का दबिस्तान शायरी लिखा अली गड़ में भी उनका साथ रहा जिनकी वज़ा से एक लासिकी शौरा को भी थोड़ा बहुत पढ़ा मगर सही यह है कि उन्होंने उसमें से किसी का असर कुबूल नहीं किया उनकी अपनी शख्सियत भी एक फितरी रद्यामल वाली कैफियत थी जैसे किसी बच्चा से ये कह दिया जाए कि ये ना करो तो वो वही करेगा रुमानियत में दरसल यही होता है कुछ करने की तमना हमारी जबान में अगर गालिव से अलफाज मुस्तियार लिए जाएं तो वामान दीगे शौक पनाहें तराश्टी है तलाश करती है अंग्रेजी शौरा में देखिए वर्सवत ने फितरत के दामन में पनाह ली कीर्स और शैली वगएरा इश्क की दुनिया में चले गए मजास के सामने भी कुछ कर गुजरने की खौहिश थी उसे अंग्रेजी शौरा के मुकाबले एशास महकूमी के जवर ने दबा रखा और अभी जिस पस मंजर का जिक्र किया गया जिन आरों की बात की गई वो सब मिलकर उन्हें एक ऐसी शाहरा पर ले आए जहां एक तरफ सियासत का रंगी महल था सिर्फ सोचने की हद तक और द जैसे पहलू भी थे मजाज ने उन्हें मतसादिम होने नहीं दिया उन्हें अलग अलग खानों में इस तरह रखा के दोनों की सरहदें कभी कभी एक नजर आती हैं वो अपने शेरी माहौल से बच नहीं सकते सके कुछ उन्होंने ऐसी नजमें भी लिखी हैं बोल अरियो धर दुखिया हैं दुखिया नर हैं दुखिया नारी या लाल जंडा है हमारे हाथ में इस नजमें देखिए लाक लशकर आएं कभ हिलते हैं हम आंधियों में जंग के खुलते हैं हम मौश से हसकर गले मिलते हैं हम लाल जंडा है हमारे हाथ में यहां अदब के साथ अर्ज़ करने को जी चाहता है कि ऐसी शायरी में ना रूमान था ना इनकिलाब लेकिन जब वो मादाम जैसी नजम लिखते हैं तो दिल में इर्तियाश पैदा होता है और सारे तार जंजना उटते हैं मादाम के अशार देखिए जुल्फ की च्छाओं में आरिस की तबो ताब लिए लब पे अफसू लिए आँखों में में नाब लिए हर नफस रौ में लिए शुर्श तग्यान नहा हर नजर शौक का अफसान है बेताब लिए इन अशार में अर्जियत है वो मावराई इश के काईल नहीं है उनकी महबूबा इस दुनिया की औरत है जीती जागती गोश्ट पोश्की औरत है चहकती महकती लचकती खातून है ये अशार देखिए उन्वान है किस से महबत है लब लाली पे लाखा है नरुखसारों पे घाजा है जबी नूर अफशा पर न जूमर है न टीका है जवानी है सुहाग उसका तबस्वम उसका गहना है नहीं आलूदे जुलमत सहरदा मानिया उसकी यहां तक मैंने मजाज के रोमानी तसवर की तरफ मतवज़़ किया है और मिसालें भी हो सकी हो सकती रही है लेकिन उनमें से सर्फ नजर करते वेशा अब उस मजाज से मिलिए जो फैस के लफजों में इनकिलाब का नगमाख़ां और मतरिब है यही वज़़़़ है कि मजाज के शेर में थकन नहीं मस्ती है उदासी नहीं सरकुशी है मजास की इनकिलावियत आम शायरों से मुक्तलिफ है आम इनकिलावी शायर इनकिलाव के मुतालिख गरचते हैं ललकारते हैं सीना कूडते हैं इनकिलाव के मुतालिख गा नहीं सके अनकोड वो संतेतिस में इनकिलाव का नारा बलंद कर चुके थे और ये कहा जा सकता है कि उनके शेरी पसमन्जर में जोश की शायरी थी और वो शेर था काम है मेरा तगयूर, नाम है मेरा शबाव, मेरा नारा इनकिलावो, इनकिलावो, इनकिलाव लेकिन मेरा ये ख्याल है कि इस नजम के पसमन्जर में 1931 की वो फासियां थी जो शहीद भगस सिंग राजगुरू की शक्ल में हिंदोस्तान को पयाम इनकिलाब दे गई थी मजाज इनकिलाब का कोई वाज़ तसवर नहीं रखते बलके उनके इस बंद पर कलिमुद्दीन अहमद ने इतराज भी किया वो बंद दर जल है इनकिलाब नजम का है जोपड़ों में खूँ महल में खूँ शबिस्तानों में खूँ दश्त में खूँ वादियों में खूँ बेयाबानों में खूँ पुरसुकू सहरा में खूँ बेताब तरियाओं में खूँ दैर में खूँ मजजिदों में खूँ कलीसाओं में ये खूनी मनजर नामा शेरी हिस्सियास से खाली है लेकिन उनसे बसादादा बेख्तिलाफ करते हुए कहना कि किसी तास्र की तखलीक के लिए इस तरह के अलफाज की तक्रार नागुजीर हो जाती है मजाज जिस इनकिलाब का तसवर रखते थे उस तसवर की तफसील के लिए ये बंद जरूरी था इसलिए कि ये गुर्बानी का मतालबा कर रहा था मजाज इस नजम को खत्म करते हुए लिखते हैं कि और इस रंगे शफक में हजार हा आबोताव जगमगाएगा वतन की हुर्यत का आफताव ये सियासी इनकिलाब की जहलक है जो अलामती तोर पर रात और रेल और अंधेरी रात का मुसाफिर में मिलती है जिसमें मुसाफिर मंजिल की तरफ बढ़ता ही जाता है मगर इस इनकिलाबी फिजा में वो औरत को भी शरीक कार करना चाहते हैं उनकी इस नजम के कुछ अशार मुलाहज़ा हूँ तेरे माथे का टीका मर्द की किसमत का तारा है अगर तो साजे बेदारी उठा लेती तो अच्छा था अया हैं दुश्मनों के खंजरों पर खून के धब्बे उन्हें तो रंग आरिस से मिला लेती तो अच्छा था सनाने खीच ली सिर्फिरे बागी जवानों ने तो सामाने जराहत अब उठा लेती तो अच्छा था पिर वही तेरे माथे पर यह आचल बहुत खूब है लेकिन तो इस आचल से एक पर्चम बना लेती तो अच्छा था अब एक रुख और देखिए उससे मतालिक पांश जो जाहिर है नहो वो लताफत नहीं है जो पिनहा रहे वो सदाकत नहीं है यह फित्रत नहीं है मशियत नहीं है कोई और शेय है यह इसमत नहीं है यहाँ पर वो मश्रिकी तहजीग के अगदार के खिलाफ बगावत करते नजर आते हैं रुदौली शरीफ के खानकाही मिजाज जागिरदारी अश्राफिया बंधी टकी रसमे उन सबसे बगावत का होसला दर्जबाला इशार में मिलता है मगर यहाँ भी न वो नासे हैं नहीं परदा नोचने के काईल है उनके हाँ जो नगमगी है उसे वो किसी शक्ल में अपने हाथ से जाने नहीं देते उनकी शख्सी जिन्दगी के बारे में कुछ लखना मेरे लिए मुनासिब नहीं और उनकी सीरत और पहलू ऐसे नहीं है जिस पर एक मश्रकी खातून कुछ लिखे बस इतना लिखकर मैं आगे बढ़ती हूं कि मजाज ने जो कुछ भी कहा उसमें नगमा वाहंग का ख्याल रखा और इसी लिए चाहे वो सियासी इनकिलाब की बात हो चाहे समाजी तबदीली का तथकिरा हो कहीं भी चिखते चिलाते गरचते कड़कते नजर नहीं आते उनकी शायरी में हमारे लहाबाद की ठेट जबान में गंगा का बहाव है जमना का गैज औ गजब नहीं वो हर्फ तमन्ना का शायर है उसकी निशाते फिक्र जब ये कहती है कि सदाए तीशे मजदूर है तेरा नगमा तो संगो खिष्ट से चंगो रबाब पैदा कर बहे जमी पे जो मेरा लहू तो गम मत कर इसी जमी से महिकते गुलाब पैदा कर तो इनकलाब की आमद का इंतिजार ना कर जो हो सके तो अभी इनकलाब पैदा कर नजम नौजवान से है इस तरह के अशार में मुस्तक्बिल का खौब है राना ये फिक्र है वो कैफियत है जो सुब के उजाले को सुनहरापन बखषती है जहां ये उमीद अवजा बशारत म दे रही है वो फूलों की महग और कलियों के चटकने में अगर सदाय जंजीर और शम्शीर सुनते हैं तो उसी के साथ वो बर्बत के तारों की जहनकार को नजर अंदाज नहीं करते